हलो फ्रेंड्स मैंसल शब्बीर उसेन and you are watching Physio Talk दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे औस्टियो पॉरोसिस बीमारी क्या होती है औस्टियो पॉरोसिस को किस तरीके से आप डाइग्नॉस कर सकते हैं औस्टियो पॉरोसिस को आप किस तरीके से प्रिवेंट कर सकते हैं औस्टियो पॉरोसिस बीमारी को होने से आप कैसे अपने आपको बचा सकते हैं साथ ही आपको बताएंगे कि exercise करने से क्या effect पड़ता है औस्टियो पॉरोसिस पर आज की वीडियो को दोस्तों ऑस्टियो पॉरोसिस यह एक ऐसी विमारी है जिसमें हमारी हड्डियों में बोन का जो मिनरल कंटेंट है वो कम हो जाता है तो जब हमारी हड्डियों में से mineral content कम हो जाएगा तो उसकी वज़े से होगा क्या कि हमारी जो हड्डियां है वो कमजोर हो जाएगी हमारी bone जो है वो weak हो जाएगी जिसकी वज़े से हमारे हड्डियों के अंदर fracture होने का खत्रा बढ़ जाएगा खास कर आपके spine में, reed की हड्डी में, आपके hip joint में, उले की हड्डी में और आपके wrist joint में यानि की कलाई में आपके fracture होने का खत्रा बढ़ जाता है तो दोस्तो इस तरीके से osteoporosis आपकी हड्डियों को porous बना देता है और उसको कमजोर कर देता है जिससे कि आपकी हड्डिया easily fracture हो जाती है तो दोस्तो अब बात करते हैं कि osteoporosis का diagnosis आप कैसे कर सकते हैं दोस्तो osteoporosis को diagnosis करने के लिए हम एक test का स्टेमाल करते हैं जिसको हम बोलते हैं bone mineral density test यानि की BMD bone mineral density test इस test के अंदर T score हम पता करते हैं T score अगर 1 से ज्यादा है तो आपकी bone के अंदर mineral content sufficient है आपकी sonstic यहींर्य की जो bone density है वह normal मानी जाती है पर आपकी BMD के अंदर अगर आपका T score-1 से –2.5 के बीच में है तो यह माना जाता है कि आपको osteopenia है यानि की आपकी जो bone density है वह कम है और अगर आपका T score-2.5 से कम है तो यह माना जाता है कि आपको osteoporosis की बिमारी है, आपकी बोल पोरस हो चुकी है और आपको अब easily fracture होने का खत्रा रहेगा, यानि कि आपको osteoporosis नाम की बिमारी हो चुकी है, अब बात करते हैं कि इसको prevent कैसे किया जाए, दोस्तो इसको prevent करने के लिए आपको healthy lifestyle को maintain करना होगा, इसको prevent करने के लिए आपके diet के physical activity अगर आप करेंगे तो आप अपने आपको prevent कर सकते हैं इस osteoporosis बिमारी से होने से, अब बात करते हैं कि इसके risk factors क्या होते हैं, दोस्तो अगर आप smoking करते हैं, alcohol का consumption करते हैं तो आपको osteoporosis होने का खत्रा रहता है, post-menopause यानि कि जब मासे धर्म बंद हो जाते हैं, उसके लोग जो physical activity जिनकी बहुत कम है या बिल्कुल भी नहीं करते हैं, उनको भी osteoporosis होने का खत्रा बहुत ज़्यादा रहता है, साथी ऐसे लोग जो bad rest पर रहते हैं, लंबे समय तक bad rest पर रहते हैं, जिसकी वज़े से उनकी physical activity नहीं यह हो पाती, उनको भी osteoporosis होने का खत्रा बहुत ज़्यादा रहता है, अब बात करते हैं कि osteoporosis के लिए आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है, आपको क्या करना है, दोस्तों आपको अपने नजदी की डॉक्टर के पास जाके BMD टेस्ट करवाना है, इस BMD टेस्ट में आपका जो T score रहेगा, उसके according, आपको medication लिखेंगे और वो medication आपको शुरू करनी पड़ेगी, साथ ही आपको अपनी physical activity के उपर ध्यान देना पड़ेगा, weight bearing exercises आपको करनी पड़ेगी, दोस्तों physical exercise का osteoporosis पर क्या effect होता है, उसके बारे में मैं आपको बात करूँ, तो ये माना जाता है कि जब आप physical activity करत दूरी है, osteoporosis को prevent करने के लिए, दोस्तों तो आपको weight bearing exercises काफी अच्छे तरीके से करनी है, weight bearing exercise करने से आप osteoporosis को prevent कर सकते हैं, तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताया osteoporosis क्या होता है, किस तरीके से आप osteoporosis का diagnosis कर सकते हैं, किस तरीके से आप इस बिमारी को prevent कर सकते हैं इसके क्या क्या risk factors होते हैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like, share and subscribe करना ना भूलें Thank you for watching Physio Talk